हाई फ्रेंड्स वल्कम तो टैली डिजियोल क्लास दोस्तों आज के इस वीडियो लेक्चर में हम जानेंगे टैली ए आर पी 9 में जीस्ट क्यों कैसे इनेबल करते हैं और जीस्ट के लेजर कैसे क्रियेट करते हैं तो दोस्तों फिर से एक और बार छोट इसी रिक्वेश्ट है कि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया मेरी चैनल को तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बाजू में आता है बैल आइकन को जुरूर दबा लीजिए ताकि आपको वीडियो की नौटिवेकेशन मिलती रहे तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज का इस टॉपिक सबसे पहले हम F3, F11 दबाते हैं Company Features और इसके बाद Statory Taxation मतलब F3 दबाते हैं तो आपके समने कुछ Information आ जाएगी सबसे पहले आपको दिख रहा होगा Enable Goods and Service Tax GST यहाँ पर आपको Yes करना है Set Alter GST Detail Yes आपके समने कुछ हैसा इंटरफेस आ जाएगा Yes आप देते ही आपके समने इंटरफेस आ जाएगा मैं आप पर सिंपल सी अपनी Information बल लेता हूं GST नंबर है वगरा जो भी है वो यहाँ से मैं बल लेता हूं GST Return आप Monthly करते हैं या quarterly आप यहाँ से कुछ भी सिलेक करते हैं कर लेंगे मैं आप सिंपल सी मतले सिलेक कर लेता हूं और यह Information बाकी की जो भी Information है वो यहाँ से मैं बल लेता हूं आप पढ़िए और फिलब कर लीजिए आपकी जो भी विनेस के रिलेड़ेड़ जो भी है वो यहाँ से आप फिलब कर लीजिए Regular होतो Regular और यहाँ से मैं इसे सेव कर लेता हूं तो यह GST इने में लमा रहो गया और अब हम जानेंगे कि लेजर कैसे क्रेट करते हैं तो सबसे पहले हम Account Info और यहाँ पर लेजर्स में मैं यहाँ पर कुछ लेजर्स बना चुका हूं जीएटी के आइटी सी ईटी और जीएश टी तो में यहाँ अल्टर पर क्रेट करूंगा तो यह कि अपको दिखाय देगा सीजी इसटी इसके हम अंडर में है Duties &alg precisamente मारा उने में हमारा ट्स है तो हम जोडिएटी सेंट액 से में और यह सबस्क्राइब ट्वेंटिफाइब फैपर्संट फाइपर संट त्वेल परसंट और एक और है आज जी इस्टी है है आई जी इस्टी यह बहılा चुकर हूं तो यह भी डूत्रीज थेक्स जी स्टी यह हमारा इंटीग्रेटेटेटेक्स है तो में इसे इंटीग्रेटेटेक्स करके में इसे 5% होगा यह हमारा IGST मतलब यह में Central Government को देना होता है और SGST यह हमारा SGST duties and taxes GST 2.5 और इसे save कर लेते हैं तो दोस्तों यह हमारा save हुचुका तीन हो तीन लेजर हमारे यहांसे save हो चुके SGST IGST और CGST तो दोस्तों आपको यह वीडियो कैसा लेगा कमेंट वक्त में जरूर बताए आने वाले समय में और भी बेहतरीन वीडियो बनाना वाला हूँ तो आप इसे सेव कर लीजिए यहां सबस्क्राइब कर लीजिए